कहिए कैसे हैं आप? जब हम मदर्स की बात करते हैं ना, मम्मी की, तो हमारे जहन में मम्मी को लेके अलग-अलग नाम आते हैं। मॉम, मम्मी, आई, अलग-अलग अम्मी, अलग-अलग इस तरह के नाम आते हैं। पर एक चीज़ हमारे माइंड में हमेशा आती है, मदर का नाम लेते ही एक चीज़ हमारे, हम सभी के माइंड में हमेशा आती है और वो है कि फुल टाइम जॉब, पूरे समय मदर यानी पूरे समय काम ही काम करते रहना। वो काम करते वक्त शिकायतें भी, नाराज़गी भी, स्माइल भी, प्यार भी, सब कुछ होता है। और वहीं अगर मैं super mom की बात करूं, super mom वो काम भी सारा करती है, सारा काम करती है, पर वो हंसते हुए करती है, मुस्कुराते हुए करती है, उसके माथे पे कोई शिकन भी नहीं आती। तो किस तरह से करती है वो काम? मतलब एक तो हम जानते हैं मदर को, एक होती है सुपर मदर, super mom, वो किस तरह से हैंडल करती है काम। तो आज आइए यही जानते हैं कि हम भी super mom है या नहीं, या super mom किस तरह से काम करती है, या क्या हम उसकी तरह से बन सकते हैं कि नहीं। तो सबसे पहले जो super mom करती है वो ये है कि वो टेंशन नहीं रखती। मदर्स देख लीजिए कितनी टेंशन रखती है, बात बात पे वो आया नहीं, वो कब आएगा, खाना नहीं खाया, ये नहीं किया, वो नहीं किया, मेहमान आने वाले हैं, दस तरह की टेंशन्स तो उनके सिर पे बैठी रहती है। और जो super mom होती है ना, वो टेंशन नहीं रखती, वो बिल्कुल सारा काम इजी होके, रिलैक्स होके करती है, यानी वो ऑर्गेनाइज्ड वे में करती है। मदर्स कई बार, मैं देखिए इसमें कंपैरिजन नहीं कर रही, पर मैं super mom की क्वालिटीज़ बता रही हूँ कि super mom अपना काम किस तरह से करती है। तो जो super mom है ना, वो ऑर्गेनाइज्ड वे में करती है सारा काम, ऑर्गेनाइज्ड वे में। जैसे उसको पता है, मान लीजिए वो वर्किंग लेडी है, super mom वर्किंग लेडी है, तो वो ऑफिस में जा रही है तो ऑफिस में अपना हंड्रेड परसेंट दे रही है। वो घर पे है तो घर पे पूरा बच्चों को क्वालिटी टाइम दे रही है। यानी जैसे बहुत लेडीज़ होती हैं, हाँ वो घर पे हैं, पूरे टाइम घर पे रहती हैं, पर सारा टाइम टीवी चल रहा है, हाँ बच्चे भी हैं पर टीवी देख रही हैं, मोबाइल पे बात कर रही है, फ्रेंड सर्कल आया हुआ है, फ्रेंड से एक एक घंटा बात कर रही है, गेट पे खड़ी होकर बात कर रही है, कभी इधर बात कर रही है कभी उधर, और बच्चे अंदर तंग हो रहे हैं, बोर हो रहे हैं। तो super mom क्या करती है कि उसको पता है कि अगर उसको बच्चों को टाइम देना है तो वो बच्चों को ही टाइम देगी और क्वालिटी टाइम देगी। Super mom बच्चों को क्वालिटी टाइम पूरा उनके साथ ही इंटरेक्ट करती है, उनके साथ ही बैठती है, बतियाती है, बातें करती है, खेलती है, हंसती है, गाती है, नाचती है, सब कुछ करती है। और इसके साथ साथ अपने लिए भी समय निकालती है। सबसे बड़ी बात, अपना भी ख्याल रखती है, अपना, अपनी सेहत का ख्याल रखती है। उसको ये पता है कि अगर उसने अपना ख्याल नहीं रखा तो वो फैमिली का ख्याल कैसे रखेगी, है ना, कितना ज़रूरी। फिर बात आती है वो टाल मटोल नहीं करती किसी भी काम को। चलो जैसे सुबह का अलार्म लगाया छः बजे का, चलो साढ़े छः बजे उठ जाऊंगी, चलो दस मिनट में उठ जाऊंगी, कोई बात नहीं, क्या फ़र्क पड़ेगा, थोड़ा सा काम ही बढ़ेगा। पर जो super mom होती है वो बिल्कुल टाइम से, अगर उसने छः बजे का अलार्म लगाया तो छः बजे उठेगी। अगर उसको ये पता है कि रात को अगर मैं आधे से ज़्यादा काम निपटा के सोती हूँ तो सुबह ज़्यादा हौच पौच नहीं होगी, तो वो रात को काम निपटा के सोती है। वो ज़्यादातर काम तब करती है जब बच्चे सो रहे हों, ताकि जब बच्चे उठें तो बच्चों को पूरा टाइम दे सके, बच्चों के साथ बैठ सके। और बच्चों से टोका टाकी भी नहीं करती, बात बात पर उनको टोकना, अरे ये क्या कर रहे हो, ऐसे नहीं कर रहे। बच्चा अगर मिट्टी में खेल रहा है, बाहर खेल रहा है, लॉन में खेल रहा है, कपड़े गंदे हो रहे हैं तो कोई बात नहीं, एक बार खेलने दो उसे। बच्चा अगर अपनी साइकिल साफ कर रहा है और उसके कपड़े गंदे भी हो रहे हैं, गीले भी हो रहे हैं, तो ये क्या कर रहे हो, ये क्या कर रहे हो, तुम्हारे कपड़े खराब हो रहे हैं, देखते नहीं हो, ध्यान नहीं रखते। वो कुछ नहीं कहती, वो कहती है कोई बात नहीं, करो, अच्छे से करो साइकिल साफ, और जब घर आओगे तब अच्छे से नहा लेना। बच्चों के साथ बच्चा बन के ही रहती है, बच्चों के साथ बच्चे बन के ही खेलती है, उनकी हर एक चीज़ में, हर एक एक्टिविटी में इंटरेस्ट लेती है। Super Mom बच्चों के साथ पूरी तरह से इन्वॉल्व होती है। वो ना, वो देखती है कि उनके बच्चे में क्या-क्या खास बात है, क्या क्वालिटीज़ हैं, उनको जानने की, उनको समझने की कोशिश करती है और उनमें पूरी तरह से इन्वॉल्व होके उसको बढ़ावा भी देती है। अलग-अलग शौक होते हैं बच्चों के, किसी का सिंगिंग का है, किसी का डांसिंग का है, किसी का ड्राइंग का है, अलग-अलग शौक होते हैं। तो वो क्या करती हैं कि अपने घर के आसपास के बच्चों के साथ एक कंपटीशन ऑर्गेनाइज करती हैं। जो जिस फील्ड में अच्छा है उनका उस फील्ड में कंपटीशन लेके फिर सबको प्राइजेस भी देती है, यानी मोटिवेट करती है। अपने बच्चों के साथ साथ दूसरे बच्चों को एनकरेज भी करती है और मोटिवेट भी करती है। और इसी के साथ साथ Super Mom ये जानती है कि बच्चों की पिटाई नहीं करनी चाहिए। वो हिट नहीं करती बच्चों को, बात बात पे हिट नहीं करती, पिटाई नहीं करती, बल्कि हग करती हैं, उनको गले से लगा लेती है। जब बच्चा जिद कर रहा है उसको बिल्कुल एक हग देती हैं और उससे रीज़न जानने की कोशिश करती हैं, बजाय सीधा हाथ उठाने के कि क्यों किया, क्या हुआ था, ये क्या मतलब है, सीधा पिटाई करनी जैसे आमतौर पे करते हैं, वो हग करती है उनको और फिर उनसे जानती है कि रीज़न क्या है, आखिर ये जो इस तरह से कर रहे हो ये रीज़न क्या है। और इसी के साथ साथ बच्चों को स्ट्रॉन्ग बनाती हैं, वो बच्चों को समझाती हैं कि हेल्दी बॉडी होनी कितनी ज़रूरी है, इसलिए बच्चों को खूब एनकरेज करती है कि खूब खेलो, भागो, दौड़ो, खूब जितना हो सकता है और जितना हो सकता है हेल्दी डाइट लो।
अच्छा खाना खाओ, पौष्टिक खाना देती है और बच्चे खाते भी हैं। वो बड़े इंटरेस्टिंग वेज यूज़ करती है जो Super Mom होती है। देखिए मैं बताती हूँ कि वो किस तरह से, पहली बात तो बच्चों को खुद ले जाती है शॉप पे, उनको बताती है ये फ्रूट्स हैं, ये वेजिटेबल है, आप बताओ कौन से खाओगे, फिर वो लेके आती है। अब क्या करती है कि जो किचन होता है ना वो उनका बड़ा एक अच्छा सा रूम बन जाता है। देखिए जैसे कि मान लीजिए कि एक दिन जैसे डाइट चार्ट बना लिया पहले तो कि हमने ये ये खाना है, अच्छा वो किस तरह से बनेगा, बच्चे में इंटरेस्ट क्रिएट हो। तो जैसे कि मान लीजिए इडली डोसा है, सांभर है, इडली है, डोसा है, तो उन्होंने वो बनाया और वो किस तरह से बनाया, बच्चे को वहीं बिठा लिया कि देखो ये किस तरह से बनता है। फिर क्या किया उन्होंने कि जो इंडिया का मैप है उसमें ये दिखाया, देखो ये साउथ है, ये दक्षिण है और यहाँ पे ये चीज़ खाई जाती है और बहुत शौक से खाई जाती है, उनका फेवरेट भोजन है। और वो किस तरह का पहनावा पहनते हैं, किस तरह के कपड़े होते हैं, कैसे बात करते हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन देती है। देखिए आजकल तो ये सब चीज़ें नेट पे ही हम मिल सकती है ना कि अगर हम ढूंढें कि भी साउथ में लोग कैसे रहते हैं, कैसे बोलते हैं, सब चीज़ें मिल जाती हैं, क्या खाते हैं, सब चीज़ों की जानकारी होती है और वो उसका पूरा फ़ायदा उठाती है, बच्चों को बताती है। तो एक ऐसा माहौल सा बना देती है ना कि बच्चों का इंटरेस्ट क्रिएट हो जाता है। है ना, कितनी अच्छी बात। ऐसे ही कभी पंजाब की डाइट की देखो, ये चने कुलचे हैं, ये लस्सी है और पंजाबी ऐसे बोलते हैं, ऐसे राजस्थान में ये दाल बाटी चूरमा है, ये ऐसे खाते हैं, ये ऐसे गट्टे की सब्जी बनती है, ये इस तरह से बोलते हैं, ये पहनावा होता है, चौकी डानी में ऐसे जाके खाते हैं। मतलब बच्चे को पूरी तरह से वैसा माहौल देती है, तो इंटरेस्ट भी हो जाता है और फिर खाया भी जाता है, अच्छा लगता है। मतलब एक तो होता है कि हम ज़बरदस्ती खाओ खाओ खाओ, और एक होता है कि बच्चा खुद कहे कि हाँ वैसा माहौल बना के खाएं तो कितना मज़ा आएगा, तो अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। वैसे इन सब बातों को सुनकर आपको लग रहा होगा कि इस तरह से तो वो बिगाड़ रही है बच्चों को, हर एक काम कर रही है, बच्चों के साथ खेल भी रही है, इतना इंटरेक्ट कर रही है, ऐसे थोड़ी ना होता है, ऐसे तो वो बिगड़ जाएंगे बच्चे। बिल्कुल नहीं, उसके रूल्स हैं। उसने अगर नो बोल दिया तो नो का मतलब नो है, फिर कोई सीन नहीं है कि बच्चा जिद कर रहा है या मेरे को चाहिए ही चाहिए। हाँ, घर के रूल्स हैं, अगर वो चीज़ नहीं है तो ज़रूर आएगी, और अगर है तो वो उसकी ज़रूरत ही नहीं है। फिर किस लिए चाहिए उसका रीज़न बताओ। उस मामले में वो बिल्कुल स्ट्रिक्ट है, यानी पूरा अनुशासन रखती है। ऐसे नहीं है कि हाँ चलो बोल दिया कि भाई बच्चे को चाहिए चाहिए, रो रहा है, रोए जा रहा है तो क्या करूँ, ऐसा नहीं, पूरी स्ट्रिक्ट भी रहती है। हाँ ठीक है, वो केयर करती है बच्चे की, बहुत प्यार करती है और उसको लगता है कि हर तरह से बच्चे को आगे आना है, मतलब उसको पूरा कॉन्फिडेंट बनाती है, पर बिगाड़ती भी नहीं है। कोई ना कोई कुछ ना कुछ काम बच्चे के ज़िम्मे ज़रूर लगा देती है। जैसे मान लीजिए कि प्लांट्स में पानी देना है, ज़रूर देना है और हर रोज़ देना है। टाइम आप फिक्स करो, चाहे सुबह दो चाहे शाम दो, आपने देना है। चिड़िया के लिए पानी रखना है, जो चिड़िया का बर्तन रखा हुआ है वो ऐसे ना हो कि उसमें पानी सारा ख़त्म हो जाए।
दाना रखो, पानी रखो, ये आपने काम करना। कोई भी जितना भी वो सोच सकती है, वो अपने बच्चों के हिसाब से कि कितने कैपेबल हैं, ये क्या-क्या काम कर सकते हैं, वो उनको ड्यूटीज़ देती है। और इसके साथ साथ सिर्फ ये नहीं है कि पढ़ाई पढ़ाई करो, सिर्फ पढ़ाई, जैसे आउटडोर भी ले जाती है, इंडोर गेम्स भी खिलाती है और ब्रेन गेम्स भी, बहुत तरह के ब्रेन गेम्स खिलाती है। वैसे ब्रेन गेम के ऊपर तो मैंने भी वीडियोस बनाई हुई हैं, तो ब्रेन गेम्स भी बहुत तरह के खिलाती हैं। उससे क्या होता है कि इंटरेस्टिंग भी होते हैं और ब्रेन की, दिमाग की एक्सरसाइज हो जाती है, वो बहुत ज़रूरी होती है बच्चे के ग्रोथ के लिए। ये जो ब्रेन एक्सरसाइजेज है ना, ब्रेन गेम्स हैं, ये बहुत बहुत मैटर रखते हैं। वो सब जानती है कि कितना ज़रूरी है। कुल मिला के वो बच्चों को बनाती है क्रिएटिव, बहुत क्रिएटिव। बच्चों का इंटरेस्ट देख के अलग-अलग चीज़ें करते हैं, जैसे कि बच्चे बोर ना हो, कोई क्राफ्ट की चीज़ बना ली, कोई अपना ही कोई अपना म्यूज़िक बना <laughs> लिया, कुछ भी, कोई चलो एक इमेजिनरी एक चीज़ दे दी कि चलो आप ये बनाओ, ये करो, कुछ भी, बच्चों को क्रिएटिव बना के रखती है। और सबसे ख़ास बात कि कभी अपने आप को सुपर नहीं कहती, Super Mom नहीं कहती। वो सिर्फ इतना कहती है कि हाँ बस मैं केयर कर रही हूँ बच्चों की और कुछ नहीं। मैं चाहती हूँ कि बच्चे खुश रहें और ऐसे ही माहौल में पले बढ़े और एक बहुत अच्छा इंसान बने, पर मैं Super Mom हूँ अपने आप को वो कभी नहीं कहती। तो ये तो है कुछ खास बात Super Mom की। आप बताइए, आप क्या सोचते हैं, आप कितने, कितना पाते हैं इसको Super Mom की कैटेगरी में, आपको क्या लगता है? ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो कल फिर मिलूंगी, तब तक स्माइल भी रखिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव सोचिए। और हाँ, अगर आपने मेरा यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत बहुत और बहुत सारा धन्यवाद। नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के साथ साथ इसमें जो एक बेल का बटन है ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको किसी के साथ शेयर भी कर सकते हैं। ठीक, बाय।